DPF इस भाग में हम सिखेंगे DPF का उद्देश, DPF का कारिय, DPF का इनपुट और आउटबुट याने निवेश और उत्पादन DPF का उद्देश DPF का मतलब है दीजल पार्टिकुलेट फिल्टर DPF का मुख्य उद्देश, एक्जॉस गैस से कार्बन और सल्फर पार्टिकल को कम करना DPF का कारिय, कार्बन पार्टिकल्स पी-एम को पकडने, संग्रह करने और जलाने के लिए DPF एक फिल्टर के जैसे काम करता है Input और Output, Regeneration, पार्टिकलेट मैटर याने पी-एम को जलाने और कम करने के लिए DPF में पोस्ट इंजेक्शन किया जाता है जब फिल्टर पूरी तरह से भर जाता है तो कार्बन पार्टिकल्स को Regeneration याने पूनरजनन की प्रक्रियाद्वारा जला दिया जाता है